Good morning friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, इस समय गार्डन में बहुत ज़्यादा वर्क हो गए हैं और मैं भी इस समय काम तो कर ही रही हूँ, साथ साथ सफाई भी बहुत ज़्यादा कर रही हूँ। और इस समय मैं जब नया सेटअप तैयार करूँगी फ्रेंड्स, तो मैं बहुत सारे प्लांट मैं हटा रही हूँ, क्योंकि अधिक प्लांट होने की वजह से मेरा काम भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और गार्डन में गंदगी भी काफ़ी ज़्यादा हो गई है, तो उसको भी क्लीन करना है। बहुत सारे प्लांट हैं जो बहुत काफ़ी बड़े-बड़े हो गए हैं, उसकी प्रूनिंग भी करूँगी, तो उनका वीडियो तो मैं शेयर नहीं कर पाऊँगी, सिर्फ काम बता रही हूँ आपको क्या-क्या काम करूँगी। तो आज मैं जाने वाली हूँ नर्सरी, तो मेरे गार्डन से होते हुए आपको मैं लेकर जाऊँगी नर्सरी, और वो नर्सरी मेरे घर के पास में ही है। तो देखिए ये मेरा गार्डन है और अभी काफ़ी अस्त व्यस्त हो गया है, जैसा कि मैंने सेटअप ये वाला तैयार किया है और इन सबको मैंने हटा दिया है। तो नया वीडियो तो मैं अभी आप लोगों को शेयर नहीं करूँगी, जब पूरा सेटअप तैयार हो जाएगा तभी आपको वीडियो दिखाऊंगी। और ऐसा है फ्रेंड्स कि काफ़ी ज़्यादा प्लांट होने की वजह से काम ज़्यादा बढ़ जाते हैं, गमले ज़्यादा रखने पड़ते हैं, वाटरिंग भी ज़्यादा करनी पड़ती है, मतलब सारे काम बढ़ जाते हैं। तो मैं ऐसे प्लांट जो एक ही कलर के हैं उनको मैं ज़्यादा नहीं रखूँगी, एक दो प्लांट ही रखूँगी। और देखिए कुछ कटिंग्स मैंने लगाई थी गुलदाउदी की, कोलियस की, और आज मैंने बैगन भी हार्वेस्ट किए हैं मेरे अपने Terrace garden से। देखिए कितने सारे। तो ये वही वाले प्लांट है जिनको मैंने प्रून कर दिया था, ये सेकेंड बार इस तरह से फ्रूटिंग हो रही है बैगन में, और ये कटिंग है। तो चलिए मैं आपको लेकर चलती हूँ मेरे घर के पास यदुनंदन नगर बाजार चौक बिलासपुर में जो नर्सरी है, कमला श्री जो विवाह स्थल है, ये देखिए यहाँ पर ऑन the road है ये नर्सरी। आप अगर विजिट करना चाहें तो कर सकते हैं फ्रेंड्स। कमला श्री विवाह का स्थल है, यहीं पर ये बिल्कुल ऑन the road में ये नर्सरी है, तो आप ज़रूर विजिट कीजिए, बाजार चौक से ज़्यादा दूर नहीं है। और मैं आजकल यहीं से प्लांट ज़्यादातर लेती हूँ क्योंकि मुझे ले जाने में दिक्कत नहीं होती, भैया घर तक पहुँचा देते हैं। और देखिए कितने प्यारे प्यारे से एक जोड़ा के इतने सुंदर सुंदर से कलर्स आए हैं। ये हाइब्रिड है, बहुत सारे प्लांट है इनके पास हाइब्रिड, और कुछ प्लांट मैं भी आज परचेज़ करूँगी। तो देखिए यहाँ पर इंडोर प्लांट सारे रखे हैं, क्रोटोन है, रबड़ प्लांट है, सॉन्ग ऑफ इंडिया है। तो जितने भी इंडोर प्लांट हैं उनमें भी बहुत सारे हैं, और सीजनेबल प्लांट भी कुछ आ गए हैं अभी इस नर्सरी में। पाम की वैरायटी है, और समी का प्लांट है, बेल का प्लांट है, और यहाँ पर देखिए क्रिसमस ट्री है, लेमन का है प्लांट, और ये बटन रोज़ है। तो बहुत सारे प्लांट आए हैं। मैं भी कुछ इंडोर प्लांट लेने आई हूँ आज, और कुछ सीजनेबल प्लांट देखने आई हूँ कि क्या-क्या सीजन के प्लांट आए हैं। तो सीजनेबल प्लांट में तो ज़्यादा अभी मिल नहीं रहे हैं, गुलदाउदी मिल जाएगी, टोरेनिया मिल जाएगा, बहुत सारे आ भी गए हैं अभी यहाँ। तो यहाँ एक बार ज़रूर विजिट कीजिए फ्रेंड्स और देखिए कितने प्यारे प्यारे और बहुत काफ़ी हेल्दी प्लांट है और आप लोगों ने तो देखा ही है। और देखिए कोलियस तो जो मेरे गार्डन की शान है कोलियस, वो सारे कोलियस मैंने ये भैया की नर्सरी से ही लिया है। तो देखिए कितना इन कोलियस को देखकर ज़रूर मेरे गार्डन की आपको याद आएगी और यहीं से मैंने लिया है। फाइकस वगैरह भी है यहाँ पर तो बहुत सारे प्लांट है यहाँ पर, आप ज़रूर एक बार विजिट कीजिएगा। रेट तो मुझे रिजनेबल लगे हैं, कोई हाई रेट का प्लांट नहीं है। और सबसे अच्छी बात यह है कि रेट के साथ साथ प्लांट की ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है। तो देखिए कितने अच्छे अच्छे यहाँ पर क्रोटोन भी मिल जाएंगे। क्रोटोन की बहुत सारी वैरायटी है फ्रेंड्स। और यहाँ पर क्रोटोन का प्राइस भैया ने फिफ्टी रुपीज़ बताया है। तो प्राइस तो मैं एक एक प्लांट का नहीं पूछी हूँ, लेकिन जितने भी प्लांट मैं लेकर जाती हूँ उनके प्राइस मुझे दूसरे नर्सरी से अच्छे ही लगते हैं, कम ही लगते हैं। और देखिए यहाँ से मैं दिखा रही हूँ इनकी नर्सरी नर्सरी और यहाँ पर देखिए फर्स्ट लव का प्लांट है और मेरे पास पिंक कलर का था जो ख़राब हो गया है, तो मैं सोच रही हूँ फर्स्ट लव का प्लांट ज़रूर लेकर चलूँगी। तो देखिए कितने हेल्दी प्लांट हैं। दूसरे जगह छोटे छोटे से प्लांट्स हम हमको fifty rupees, hundred rupees, eighty rupees में मिलते हैं, लेकिन यदि आपको अच्छे ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांच वाले अच्छे बड़े प्लांट यदि आपको मिल जाते हैं फिफ्टी रुपीज़ में या फिर हंड्रेड रुपीज़ के अंदर में, तो कितना अच्छा है। और देखिए मिनी चांदनी का प्लांट है, कितना अच्छा बूसी है और फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है इसमें। तो इस प्लांट को भी आप ले जा सकते हैं, खरीद सकते हैं। और बहुत सारे गुलाब के भी प्लांट हैं और कुछ कटिंग भी लगी हुई है गुलाब की। यहाँ पर देखिए कोलियस, यहाँ पर एक्जोरा, एक्जोरा की तो आपको डार्क वैरायटी, लॉन्ग वैरायटी, बहुत सारी वैरायटी मिल जाएगी। और देखिए यहाँ पर बहुत सारे ब्रह्म कमल के भी प्लांट है। ब्रह्म कमल रेड कलर के मिल जाएंगे और वाइट कलर के मिल जाएंगे, भैया ने बताया है। और ये देखिए टोरेनिया, तो टोरेनिया के अभी इतने बड़े बड़े हैं, अभी ज़्यादा काफ़ी अच्छे से हाइट नहीं हुई है, लेकिन अभी अच्छा है, प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी है। और देखिए एक ही एक जोरा है, ये कुछ इस तरह से ऑरेंज कलर का है, ऑरेंज कलर है और एक गाजरी कलर है जो बहुत ही प्यारा है। गाजरी कलर को तो मैं लेकर चली गई हूँ अपने गार्डन में। और यहाँ पर हिबिस्कस की भी बहुत सारी वैरायटी है। हिबिस्कस के आपको बहुत सारे अच्छे हेल्दी प्लांट मिल जाएंगे, एक्जोरा के प्लांट मिल जाएंगे। देखिए कितना अच्छा है। और ये देखिए गंधराज का है, सुगंधराज जो प्लांट आता है उसका है। और बहुत अच्छी एक एक प्लांट में तीन तीन चार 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 ब्रांच है। तो गंधराज का प्लांट भी आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं। कनेर के बहुत सारे वैरायटी है, कनेर भी ले जा सकते हैं। अमरूद के भी प्लांट हैं और इस समय बेर के भी प्लांट मुझे दिखे फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छे हेल्दी प्लांट हैं। तो देखिए इस तरह से इनका गार्डन है भैया का। और बहुत सारे प्लांट हैं जिनको कैटरपिलर ने यहाँ भी ख़राब कर दिया है। एक्जोरा के बहुत सारे प्लांट हैं और यहाँ पर देखिए इन इंडोर प्लांट है, यहाँ पर लैला मजनू प्लांट है, क्रोटोन है और बहुत सारे प्लांट आपको यहाँ मिल जाएँगे जो आप खरीदना चाहते हैं। इंडोर में भी कलेक्शन काफ़ी अच्छा है। और देखिए भैया निकाल रहे हैं प्लांट, कुछ प्लांट मैं भी परचेज कर रही हूँ। पाम की वैरायटी आपको बहुत सारी मिल जाएगी। और एक बात और है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए केले के भी प्लांट हैं और तुलजा के प्लांट है। तो और देखिए सबसे अच्छा मुझे जो लगा है सीजनेबल में वो है कैलेंचू का। कैलेंचू का देखिए कितना ज़्यादा हेल्दी प्लांट है, काफ़ी अच्छा है। और एक एक प्लांट में फ्रेंड्स चार चार पाँच पाँच ब्रांच है। तो यदि आप अभी इसको ख़रीद कर ले जाते हैं तो इसकी कटिंग से आप एक प्लांट यदि खरीदते हैं तो उसकी कटिंग लगाकर आप कम से कम पाँच से छः प्लांट तैयार कर सकते हैं, क्योंकि एक एक ब्रांच में पाँच पाँच छः छः, एक प्लांट में पाँच पाँच छः छः प्लांट मतलब ब्रांच है, तो उसकी कटिंग लगा सकते हैं आप। पॉन्सेटिया की भी बहुत सारी वैरायटी आई है, लेकिन पत्तों के कलर से तो अभी पता नहीं चल पाया है मुझे। और देखिए यहाँ पर इस तरह के प्लांट है, तो एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा फ्रेंड्स और आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। अब मैं आ गई हूँ अपने Terrace garden में और देखिए मैंने कुछ क्लीनिंग भी की है जो आपको दिखा रही हूँ। प्लांट सब इधर उधर बिखर गए हैं, मतलब मैंने इधर उधर रख दिया है क्लीनिंग के दौरान। और मैं ये जंगल जो दिख रहा है मेरा <laughs> इस तरह से बहुत सारे हिबिस्कस के प्लांट है और बहुत तो बहुत सारे प्लांट की मैं प्रूनिंग करूँगी, ब्रांच कट करूँगी, बहुत ज़्यादा हो रहा है और अच्छे से कई प्लांट को धूप नहीं मिल पा रहा है। तो जो नीचे नीचे की जो ब्रांच है जो बिल्कुल कोई काम के नहीं है हिबिस्कस के, उन सबको मैं कट कर दूँगी। तो मैंने सोचा आज नर्सरी खाली हूँ तो आज संडे है, nursery visit करती हूँ। और मैंने भी कुछ प्लांट परचेज़ किए हैं और कुछ प्लांट भैया को देने के लिए भी मैंने रखा है, क्योंकि भैया ने मुझे कहा था कुछ प्लांट मुझे भी दे दीजिएगा, कटिंग से जो आप तैयार करती हैं आपके भी प्लांट काफ़ी अच्छे हेल्दी रहते हैं। तो उनको मैं देने के लिए कुछ प्लांट अभी निकाल रही हूँ। और देखिए कितने अच्छे हिबिस्कस के ये जो दोनों प्लांट है फ्रेंड्स, ये मैंने कटिंग से तैयार किया है पिछले साल। तो इस तरह से मैंने आज नर्सरी की विजिट की है। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye.